नमस्कार दोस्तों, मैं Umesh Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे ATP के बारे में। आपको बताएंगे कि ATP के बेस पे आप किस तरीके से इंट्राडे मार्केट में ट्रेड ले सकते हैं और साथ-साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि ATP के साथ-साथ आपको कौन से टेक्निकल टूल्स हैं जिनका आपको यूज़ करना है जिससे आपकी एक्यूरेसी इंट्राडे में ज़्यादा बेटर हो पाए। तो आज की वीडियो काफ़ी स्पेशल है, इसे शुरू से लेके आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अब चलते हैं डायरेक्टली स्क्रीन पे। अब आ चुके हैं हम स्क्रीन पे और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि ATP होता क्या है। ATP की फुल फॉर्म है एवरेज ट्रेडेड प्राइस। अब ये एवरेज ट्रेडेड प्राइस होता क्या है? एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप देखते हैं कि मार्केट जो है प्री ओपन मार्केट ओपन होती है 9 बजे के आसपास और आप चेक करते हैं 10 बजे, आप 10 बजे मार्केट चेक कर रहे हैं। अब 9 बजे से लेके 10 बजे के बीच में जो ट्रेड हो चुके होंगे उसकी बेसिकली क्या होती है, एक एवरेज होती है। अब एग्जाम्पल के तौर पे कोई भी हम स्टॉक देखते हैं, कोई भी एक स्टॉक, उसकी जो ट्रेडिंग एवरेज है वो है दो सौ रुपए के आसपास। एक स्टॉक देखा 9 बजे से लेकर 10 बजे के आसपास वो ट्रेड करा रहा है और उसके बाद हमने क्या करा, एक एवरेज निकाल ली जिसको बोलते हैं ATP. अब किसी स्टॉक की जो ATP है वो दो सौ रुपए के आसपास है। देखो, बोला ये जाता है कि जब भी कोई स्टॉक दो सौ रुपए के ऊपर जाता है, एग्जांपल के तौर पे मैं आपको समझाना चाहूंगा कि स्टॉक दो सौ रुपए के ऊपर जाता है और जाता है बुलिश कैंडल के साथ, तो आप अगली कैंडल पे अपनी पोजीशन बाय बना के चल सकते हैं और जो कैंडल का लो होता है उसका आप क्या कर सकते हैं, स्टॉप लॉस रख सकते हैं, या जो एवरेज ट्रेडेड प्राइस है उसका आप स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। हो सकता है आपकी बाइंग दो सौ तीन रुपए पे हो, हो सकता है आपकी बाइंग दो सौ चार रुपए पे हो। ये इंट्राडे के लिए ट्रेड लिए जाते हैं। पहले मैं आपको एक सिंपल मेथड समझाता हूं जिसपे लोग ज्यादातर काम करते हैं। एक दूसरा तरीका ये है कि अगर आप देखते हैं कि एवरेज ट्रेडेड प्राइस दो सौ रुपए के आसपास है और स्टॉक बेरिश कैंडल के साथ वो दो सौ रुपए के जो लेवल है वो ब्रेक करता है, तो नेक्स्ट कैंडल के लो पे क्या कर सकते हैं, आप अपनी पोजीशन शॉर्ट बना के चल सकते हैं। कैंडल के हाई का स्टॉप लॉस रख सकते हैं या फिर आप स्टॉप लॉस ये 200 का मार्केट में रख सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आपने देखा 197 के आसपास आया तो आपने 197 पे पोजीशन शॉर्ट करी और जो पेनिट्रेट कैंडल है उसके हाई का स्टॉप लॉस रखा। अब एक बेसिक तरीका है जब लोग मार्केट में ATP के बेस पे ट्रेड बनाते हैं, बहुत पुराना तरीका बनाते थे, बट हुआ क्या कि मार्केट जो है वो कंसोलिडेट होने लगी, वो इसी रेंज में घूमने लगी। तो कई लोग क्या अगर दो सौ रुपए के ऊपर बाइंग करते थे, 200 का स्टॉप लॉस रखते थे। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बताना चाहूँ किसी स्टॉक की कीमत दो सौ रुपए है तो वहां पे उनका स्टॉप लॉस कट जाता था। अब वो दो सौ रुपए के नीचे सेल कर रहे हैं, फिर वो 200 के आसपास का स्टॉप लॉस लगा रहे हैं, फिर उनका स्टॉप लॉस कट जाता है, क्योंकि मार्केट जो है वो एक ही रेंज में बार बार क्या कर रही है, ट्रेड करा रही है।
दूसरी चीज़ ये होती है कि प्रॉफिट बुक कहाँ करें। ठीक है जी, आपने दो सौ रुपये के ऊपर बाय कर लिया, आपने मान लो दो सौ तीन रुपये पे बाय कर लिया, आपका स्टॉप लॉस टू हंड्रेड के आसपास का है, तो एग्जिट कहाँ, स्टॉक दो सौ छः भी जा सकता है, दो सौ सात भी जा सकता है, दो सौ आठ भी जा सकता है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी जो ATP में निकल के आ रही थी। तो इस वजह से लोगों ने ATP पे काम करना थोड़ा सा कम कर दिया। देखो क्या होता है कि कभी भी आपको कोई बताता है ATP के बारे में, तो या किसी भी बारे में बता रहा है, टेक्निकल टर्म्स के बारे में बता रहा है, या फिर कोई भी इंडिकेटर के बारे में बता रहा है, तो सुनते हुए आपको काफ़ी अच्छा लगता है। बट जब वो प्रैक्टिकली जब आप इनिशिएट करते हैं अपने ट्रेड्स में, तो वहाँ पे आपके लॉसेस होने लग जाते हैं, क्यों-, क्योंकि वो जो बताया है वो पूरा सच नहीं है। आज की वीडियो में मैं आपको ATP के बारे में पूरा सच बताऊंगा। जैसे मैंने आपको बताया ATP का मतलब होता है एवरेज ट्रेडेड प्राइस। इसके बेस पे आप ट्रेड तो बना सकते हैं, बट इसके साथ साथ कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं, कौन से टेक्निकल टूल्स हैं जो आपको चेक करने पड़ेंगे। तो अब मैं लेके जाऊंगा दोस्तों आपको चार्ट पे, और वहां पे मैं आपको क्लैरिटी के साथ समझाना चाहूंगा। अब आ चुके हैं हम चार्ट पे, बट उससे पहले आपको बताना चाहूंगा कि ATP आप कहाँ चेक करें। आप किसी ब्रोकर का सॉफ्टवेयर यूज करते हैं तो वहां पे एक अलग से विंडो दी जाती है, जहां पे उस स्टॉक का पूरे दिन का हाई लो, उसका वॉल्यूम कितना रहा, टॉप गेनर, टॉप लूजर, और साथ साथ ATP भी दिया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे हम देखते हैं एक्सिस बैंक। ये मेरे पीछे एक्सिस बैंक का चार्ट है, और हम देखते हैं कि एक्सिस बैंक का ATP जो है पूरे दिन का वो कितना है, 637। एक चीज़ और है दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये ATP 10 बजे से 11 बजे के बीच में ही आप चेक कर लीजिएगा। ये मत सोचिएगा कि मैं 3 बजे ट्रेड बना रहा हूँ और 3 बजे मैं ATP चेक कर रहा हूँ, तो वहाँ पे फिर आपकी एनालिसिस गलत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आपके पास अब जो टाइम है वो काफ़ी कम बचा है। आप 10 बजे 10:30 बजे ट्रेड बनाते हैं तो पूरा दिन आपके पास होता है, तो ATP के अकॉर्डिंगली ट्रेड बना सकते हैं। अब हम देखते हैं कि भाई एक्सिस बैंक का जो ATP है वो 637 है। तो अब ऐसा नहीं है क्योंकि देखो हर स्टॉक का एक ATP होगा, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ATP के ऊपर जाने के बाद आप स्टॉक बाय कर लेंगे। आपको चेक करना है कि पहले आपको टेक्निकल्स चेक करने हैं। तो टेक्निकल्स में आप देखेंगे कि भाई एक्सिस बैंक जो है उसमें एक पैटर्न फॉर्म हुआ है जिसको बोलते हैं morning star pattern. Morning star pattern down trend को अप ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। साथ साथ आप देखते हैं इसकी बाइंग की कंफर्मेशन आ चुकी है कितने में, 635 पे। 635 पे इसकी बाइंग की कंफर्मेशन आ चुकी है। अब इस कैंडल स्टिक के अकॉर्डिंगली इसका जो स्टॉप लॉस बनता है वो बनता है 630 का। अब आप देखते हैं भाई 635 पे मैं बाय करूंगा, 630 का मेरा क्या है, स्टॉप लॉस है। और इसका ATP कितना है, एवरेज ट्रेड प्राइस कितना है इसका, छह सौ सैंतीस रुपए के आसपास का। साथ साथ आप देखेंगे कि इसमें कोई अदर पैटर्न तो नहीं है, इसमें कोई डबल बॉटम तो नहीं है, इसमें कोई डाइवर्जेंस तो नहीं आ रही है। सारी चीजें चेक करने के बाद आप छह सौ पैंतीस रुपए के आसपास बाय करते हैं और जब वो छह सौ सैंतीस रुपए के ऊपर जाता है तो इसमें एक कंफर्मेशन आ जाती है कि आप इसमें और क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, कोई भी स्टॉक है, आपको ट्रेड बनाना है अपने कैंडलस्टिक के हिसाब से, अपने चार्ट पैटर्न के हिसाब से, अपने टेक्निकल के हिसाब से आपको ट्रेड बनाना है। जो ATP है वो आपको कंफर्मेशन देती है कि आज पूरे दिन के जो एवरेज ट्रेडेड प्राइस है उसके ऊपर भी जा चुका है। एग्जाम्पल के तौर पे आप छह सौ पैंतीस रुपए पे एक हजार शेयर परचेस करते हैं या फिर इसका एक फ्यूचर लेते हैं।
अब वो जब छह सौ सैंतीस रुपये के ऊपर जाएगा तो वहां से आप अपनी क्वांटिटी और भी ज़्यादा ऐड कर देंगे। और वैसे तो इसका एसएल जो बनता है वो 630 के आसपास का ही बनेगा, और अगर आप चाहें तो एटीपी का भी आप क्या ले सकते हैं, स्टॉप लॉस ले सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे छह सौ सैंतीस रुपये के ऊपर जाता है तो आप पोजीशन अपनी बाय बनाएं, छह सौ अड़तीस, छह सौ उनतालीस, छह सौ चालीस रुपये तक जाएगा। तो वहां पे आप क्या कर सकते हैं, जो आपने अदर क्वांटिटी ऐड करी है, यानी कि हज़ार शेयर आपने पहले लिए थे, हज़ार शेयर आपने बाद में ले लिए, तो आप क्या कर सकते हैं, उसका स्टॉप लॉस क्या कर सकते हैं, एटीपी का लगा सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आपने छह सौ पैंतीस रुपए पे वन थाउजेंड शेयर लिए, सिक्स थर्टी सेवन जैसे इसने क्रॉस करा आपने सिक्स थर्टी एट या सिक्स थर्टी नाइन पे और क्वांटिटी अपनी ऐड करी और आपने क्या करा, एटीपी का ही स्टॉप लॉस लगा दिया। तो पहले जो हजार शेयर लिए थे उसका एसएल तो सिक्स थर्टी रहेगा, बट जो दूसरे ट्रेड आपने बनाया जिसमें आपने प्रॉफिट में राइडिंग करी, प्रॉफिट में एवरेजिंग करी, उसका आप एटीपी का स्टॉप लॉस लेके चल सकते हैं। अब बात आती है कि भाई टारगेट कितना लेके चले। अब एटीपी पे डायरेक्टली आप बाय करेंगे तो आपको पता होना चाहिए ना मेरा टारगेट क्या होना चाहिए। टारगेट आप लेंगे कैंडलस्टिक के अकॉर्डिंगली। कैंडलस्टिक के अकॉर्डिंगली अगर आप छह सौ पैंतीस पे बाय करते हैं, छह सौ तीस का आपका स्टॉप लॉस है, तो टारगेट आपका छह सौ चालीस से छह सौ पैंतालीस के बीच में ही होना चाहिए। इस चीज का आपको क्या है ध्यान रखना है। अब दूसरे चीज ये है कि अगर मान लो कि कोई पैटर्न बना हुआ है, एग्जाम्पल के तौर पे स्टॉक है और स्टॉक में कोई पैटर्न बना हुआ है जिसको बोलते हैं डबल टॉप। अब डबल टॉप पैटर्न बना है, आपको पता है डबल टॉप क्या होता है, जो अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट करता है। और स्टॉक की कीमत है चलिए दो सौ तीस रुपए के आसपास। अब दो सौ तीस पे स्टॉक की कीमत चल रही है और इसका एटीपी जो प्राइस है उसकी बात करूंगा वो कितना है, टू ट्वेंटी एट का, दो सौ अट्ठाईस के आसपास है। तो अब दो सौ तीस पे पोजीशन अपनी शॉर्ट में बना देंगे और जब वो एटीपी के नीचे जाएगा तो आप क्या कर सकते हैं, और क्वांटिटी उसमें ऐड कर सकते हैं। तो आप एटीपी पे पोजीशन जो बनाएंगे वो इसके अकॉर्डिंगली बनाएंगे। ये नहीं कि आप डायरेक्टली एटीपी के ऊपर जाएगा तो बाय कर लो, एटीपी के नीचे जाएगा तो सेल कर लो। इस तरीके से ट्रेड बनाएंगे तो आपका ट्रेड कभी भी सक्सेस नहीं रहेगा। उसका रीजन क्या है वो मैं आपको बताना चाहूंगा कि मार्केट जो है एक ही रेंज में काफी कंसोलिडेट करती है। तो आप बाय करेंगे एटीपी के ऊपर तो भी आपका स्टॉप लॉस कटेगा, एटीपी के नीचे सेल करेंगे तो भी आपका स्टॉप लॉस कटेगा। और अगर मार्केट आपके डायरेक्शन में जाए भी, एग्जाम्पल के तौर पर आपने एटीपी के ऊपर बाय करा और मार्केट आपके फेवर में जाता भी है तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि मैं एग्जिट कहाँ पे हूँ। तो कई बार आप जल्दी एग्जिट होंगे और कई बार आपको अच्छा प्रॉफिट मिला, आपने प्रॉफिट बुक नहीं करा और पता चला वही पोजीशन आप अपनी लॉस में काट रहे हैं। तो अगर आप इसको कैंडलस्टिक के साथ काम करेंगे, चार्ट पैटर्न के साथ काम करेंगे और प्रॉफिट में एवरेजिंग करना सीखेंगे एटीपी की हेल्प से, तो आपको अच्छा खासा पैसा एटीपी की हेल्प से मिल सकता है। आशा करूंगा जो मैंने आपको आज एटीपी के बारे में बताया उसको आप बहुत अच्छी तरीके से समझ पाए होंगे और इसी तरीके से आगे आप अपना ट्रेड बना के आगे मुनाफा जरूर करेंगे। साथ साथ कहना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आपको इससे भी ज़्यादा चीज़ें सीखनी है टेक्निकल एनालिसिस में, टेक्निकल एनालिसिस में मास्टरी लेनी है, अपनी एक्यूरेसी सेवेंटी टू एट्टी परसेंट करनी है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप जाइए हमारी वेबसाइट पे। वेबसाइट है W W W dot chart analysis.
dot C O dot in, यहाँ पे जाके आप विजिट कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कहना चाहूंगा दोस्तों, एक हमारा कोर्स है टेक्निकल एनालिसिस का जो सेवन ट्रिपल नाइन का आपको मिल जाता है, जिसमें 28 वीडियोस 10 आवर्स का कोर्स है, जिसमें candlestick, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का combination, demand supply, psychology, price action सिखाया जाता है। कब बाय करना है, कब सेल करना है, क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए, क्या टारगेट होना चाहिए, सारी चीजें इसमें सिखाई हुई है। जो मेरा मार्केट का 14 इयर्स का एक्सपीरियंस है वो सब कुछ मैंने इसके अंदर डाला हुआ है। और यकीन मानिए दोस्तों, अगर आप हमारा टेक्निकल एनालिसिस का कोर्स लेते हैं तो आपकी एक्यूरेसी 70 टू 80% की जरूर आएगी। ये तो दोस्तों सिर्फ एटीपी है, इसके अलावा भी बहुत सारे स्ट्रेटेजीज हैं जो हमने यहाँ पे सिखाई हुई है। अब सपोर्ट कैसे मिलता है उसके बारे में बात करेंगे। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। साथ साथ संडे की हमारी मास्टर क्लास होती है। इसके अलावा दोस्तों बताना चाहूँगा कि हमारा पर्सनल टेलीग्राम चैनल भी आपको दिया जाएगा। साथ साथ हमारा ऑप्शन का कोर्स है जो कि 11,000 का है, 59 वीडियोस, 15 आवर्स का कोर्स है। इसमें ऑप्शन चेन, ऑप्शन की स्ट्रेटेजी, उसके पे ऑफ, ये सारी चीज़ें दोस्तों बहुत ही ज़्यादा डिटेल में सिखाई जाती है। साथ साथ आप हमारा 16,999 में टेक्निकल प्लस ऑप्शन का कॉम्बो कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। अगर आप अपनी एक्यूरेसी अच्छा करना चाहते हैं, मार्केट में टिकना चाहते हैं, अच्छे ट्रेडर बनना चाहते हैं, प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाहते हैं, तो हमारा कोर्स जरूर ज्वाइन करिएगा। साथ साथ बताना चाहूँगा 31 जुलाई को हमारा एक मीटअप है टेक्निकल एनालिसिस का, जिसमें मैं आपको इंट्राडे की काफ़ी सारी स्ट्रेटेजीज ऑप्शन के साथ आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आप चाहे तो दिल्ली में आके मेरे से मिल भी सकते हैं। इसकी डिटेल हमने टेलीग्राम चैनल पे आपको दे दी है। 31 जुलाई संडे को सुबह 11 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक हमारा वर्कशॉप होने वाला है। काफ़ी पावरफुल वर्कशॉप होगा, इसमें आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आप दिल्ली आना चाहते हैं, मेरे से मिलना चाहते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं, तो इसको भी जाके रजिस्टर कर सकते हैं। इसकी जो फीस है वो सिर्फ 2500 रुपये है और ये 5 स्टार होटल में रहेगा, जिसमें लंच, स्नैक्स, इसके साथ साथ हमारी तरफ से कुछ गिफ्ट आपको दिए जाएंगे। तो साथ साथ दोस्तों कहना चाहूँगा आपको कि दो ब्रोकर के लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, दोनों में से किसी में डीमैट अकाउंट ओपन करेंगे तो संडे का वेबिनार आपको लाइफ टाइम के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। तो आशा करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।